हाल ही में वैग्यानिकों ने अंत्रिच में एक ऐसी रहस्मई वस्तु खोजी है जो कि हमारे सूरच से करीब संतामन हजार करोड गुना जादा चमकदार है और वैग्यानिक भी इसे देखकर हैरान और दंग रह गए हैं वैग्यानिक इसे मैगनेट टार कहते हैं और इसकी जो हमारी प्रतवी से दूरी है वै कई करोड प्रकास वर्श दूर है और इससे इतनी ज़्यदा अरजा निकल रही है जो कि हमारे सूर से करीब संतामन हजार करोड गुना जधा है और इस तरह के एक वस्त का मिलना फिजिक्ष के सारे नियमों को भी फैल कर रहा है दोस्तों आप देख रहे हैं एन वर्ल्ड नियूस कि पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब और जोईन जरूर करें तो आएए चलते हैं सपूरी खबर की ओर वैग्यानिकों ने प्रत्वी से करीब 380 करोड प्रकास वर्जदूर एक अंतरिच में कैसी रहस्त मई वस्त की खोजकी है जो हमारी सूर के तुल्ला में करीब कई हज्जार गुना ज़्यादा चमकदार है और उससे बहुत ज़्यादा एनरजी निकल रही है वैग्यानिकों का दावा है कि यह एक गरम गैस का बहुत बड़ा विसाल गोला है और वैग्यानिक भी जिस समझ नहीं पा रहे हैं लेकिन वे कहते हैं कि यह एक सुपर नोबा है यानि एक मैगनेट टार है वही इस पर ओहोय स्टेट उनिवरस्टी के एस्ट्रोनामी डिपार्टमेंट के प्रोफेसर कहते हैं कि यह मैगनेट टार इतना ज़्यादा ताकत वर होता है अगर इसकी ताकत की हम स्केल करें तो एक से दस के स्केल से बाहर रखेंगे इसे सबसे पहले All Sky Automated Survey of Supernova में देखा गया था यह सुपरनोवा यानि यह इंस्ट्रूमेंट कई टेलिसकोप का एक नेटवर्क है तो आएए जानते हैं क्या होते हैं मैगनेट टार दोस्तों हमारे बर्महांड में मैगनेट टार एक खास तरह के नियू टारे के समान मौदोध है इसके बारे में मना जाता है कि इसमें मैगनेटिक फील्ड बहुत ज़्यादा सक्तिसाली होती है इस मैगनेटिक फील्ड से उच इलक्टरो मैगनेट विकरन हमेशा ही उत्सरजित होते रहते हैं जिसमें की खास तरप एक्स रेस और गामा रेस विकरने निकलती है तो दोस्तों यह जो मैगनेटार खोजा गया है इसे वैग्यानिकों ने नाम दिया है A.S.A.S.N. 15 L.H यह किसी औसट सुपरनोवा से करीब 200 गुना ज़्यदा चमकदार है यहां तक की हमारी गलेक्सी में मौझूद सभी तारों की चमक और जोड़ दिया जाए तो इससे भी ज़्यादा करीब 20 गुना ज़्यादा चमकदार यह मैगनेटार है जो हाली में वैग्यानिकों दोरा खोजा गया है वही दोस्तों अगले महीने हवाल स्पेस टेलिसकोप इस पहली को सुलजाने का प्रयास कर रहा है इसे केंद में इतना रोशनी आखी पैदा कहां से हुई यानि यह एनरजी कॉंसेंट्रेट हो रही है वही मेगनेटिक फील्ड है या किसी भी अंतरिच वस्तों को अपनी और विशाल का ब्लैक होल के तरह भी खीश सकता है वही वैग्यानिकों को यही समझ नहीं आ रहा है कि या एक मेगनेटार है या एक सुपरनोबा है या फिर या ब्लैक होल भी हो सकता है वैग्यानिक इसके स्टडी अभी कर रहे है और वैग्यानिकों को दावा है कि अब तक खोजे गए सबसे ज़्यादा पावर्फुल मैगनिटार में से एक है और इसकी रिसर्च करना वैग्यानिकों के लिए बहुत महत्पूर मना जा रहा है और इसके अलग-अलग डेटास को रिलीस करके वैग्यानिक इसकी स्टडी करने में लगे हुए है तो दोस्तों ये थी बात थाली में खोजे गया एक मैगनिटार यानि हमारी सूरस से भी करीब संतामन हजार करोड गुना एनरजी प्रदान करने वाला एक मैगनिटार दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने ना भूले नमस्कार